हेलो प्यारे बच्चों बच्चों कैसे हैं आप सभी? I hope कि सभी अच्छे होंगे। बच्चों, आज की इस वीडियो में हम क्लास सेकंड के सब्जेक्ट ईवीएस के वर्कशीट नंबर सिक्स को सॉल्व करेंगे, जो कि नॉर्थ दिल्ली म्यूनसिपल कॉरपोरेशन के द्वारा दी गई है। बच्चों, आपकी इस वर्कशीट का टॉपिक है our festivals. तो वीडियो को शुरू करने से पहले आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि आपको आने वाले वीडियोज़ के नोटिफिकेशन मिलते रहें। तो शुरू करते हैं। First is pick out the right answer. बच्चों, यहाँ पर हमें सही आंसर पर निशान लगाना है। Question is Diwali is celebrated on. Diwali को कब सेलिब्रेट किया जाता है? कार्तिक अमावस्या को, कार्तिक पूर्णिमा को, नन ऑफ these. तो सही ऑप्शन है कार्तिक अमावस्या को। Next question is Dussehra festival is celebrated as. Dussehra का जो त्यौहार है उसे किसके रूप में सेलिब्रेट किया जाता है? Victory of Ram over Ravan, Ram की रावण के ऊपर विजय, या फिर mark the victory of good over evil, बुराई पर अच्छाई की जीत, या बोथ। तो इसमें जो थर्ड ऑप्शन है वो सही है। Next is special dish cooked for Eid is. Eid पर पकाई जाने वाली स्पेशल डिश क्या है? प्रसाद, सेवैयाँ और नन ऑफ these. तो इसमें सही ऑप्शन है सेवैयाँ। Next question is Holi is a festival of. Holi किसका त्यौहार? Colours, lights, none of these. तो सही ऑप्शन है कलर्स। होली जो है वो रंगों का त्यौहार है। Christmas is celebrated to mark the. Christmas का जो त्यौहार है वो किसके रूप में, किसके लिए सेलिब्रेट किया जाता है? Birthday of Sikh Guru, birthday of Jesus Christ, none of these. तो इसमें सही ऑप्शन है second, birthday of Jesus Christ. Next is match the following. बच्चों यहाँ पर मैचिंग करनी है। फर्स्ट है यहाँ पर ओनम। तो ओनम बच्चों कहाँ पर सेलिब्रेट किया जाता है? केरल में। इस फेस्टिवल पर नौका जो नाव होती हैं बड़ी बड़ी उन्हें डेकोरेट किया जाता है और नौकाओं की वहाँ पर रेस होती है। तो इस पिक्चर में आप देख सकते हैं। नेक्स्ट है लोहरी। लोहरी कहाँ का फेस्टिवल है? पंजाब का। इस पिक्चर में कौन सा फेस्टिवल सेलिब्रेट किया जा रहा है? लोहरी। नेक्स्ट है दिवाली। दिवाली कैसा फेस्टिवल है? लाइट्स का। इस पिक्चर में बच्चे घर को डेकोरेट कर रहे हैं, लाइट लगा रहे हैं। नेक्स्ट है क्रिसमस। बच्चों इस पिक्चर में आप देख सकते हैं सेंटा क्लॉज बच्चों के लिए गिफ्ट लाए हैं और गिफ्ट को डिस्ट्रीब्यूट कर रहे हैं। नेक्स्ट है ईद। ईद पर ये बच्चे आपस में गले मिल रहे हैं। Question is state whether these statements are true और फॉल्स। बच्चों यहाँ पर बताना है कि ये स्टेटमेंट्स सही हैं या गलत हैं। Diwali is a festival of colours. Diwali रंगों का त्यौहार है, तो ये फॉल्स है, it means गलत है, क्योंकि दिवाली लाइट्स का त्यौहार है ना कि रंगों का। रंगों का त्यौहार होली है। नेक्स्ट है snake boat races are held on Onam. Onam पर सांप बोट की रेस की जाती है, तो बच्चों सही है। Next is langar is served daily. लंगर रोजाना सर्व किया जाता है, तो ये गलत है। लंगर जो है वो स्पेशल ओकेजन पर ही सर्व किया जाता है। Christmas is celebrated by Christians. Yes it is true. Christmas जो फेस्टिवल है उसे क्रिश्चियन लोगों के द्वारा सेलिब्रेट किया जाता है।
Onam is a festival of Kerala, तो बच्चों ये भी सही है, ओनम केरल का त्यौहार है। Bihu is a festival of Assam, Bihu Assam में मनाया जाने वाला फेस्टिवल है। Pongal is celebrated in Kerala, बच्चों ये गलत है, पोंगल जो सेलिब्रेट किया जाता है वो तमिलनाडु में किया जाता है। Next is life skill, community cleanliness and hygiene. Our surrounding environment plays a very important role in keeping us healthy. हमें स्वस्थ रखने में हमारा जो पर्यावरण है वो बहुत ही इम्पोर्टेंट रोल प्ले करता है। We live in a community, हम एक समुदाय में रहते हैं। State of cleanliness of our surroundings affects our health. हमारे जो पर्यावरण है उसकी साफ सफाई हमारी हेल्थ को इफेक्ट करती है। So along with personal cleanliness hygiene, it's our utmost responsibility to adopt ways which contribute in promoting clean and healthy surroundings. इसलिए हमारी पर्सनल क्लीनलीनेस के साथ साथ स्वच्छ और स्वस्थ परिवेश को बढ़ावा देने में योगदान देना हमारी रिस्पॉन्सिबिलिटी है। बच्चे फर्स्ट पिक्चर में यहाँ पर देखेंगे कि ये जो चाइल्ड है ये कचरे को कहाँ पर डाल रहा है, डस्टबिन में। तो हमें अपना कचरा जो भी आसपास कूड़ा करकट होता है उसे डस्टबिन में डालना चाहिए। नेक्स्ट पिक्चर में बच्चों यहाँ पर ये जो बच्चे हैं पानी में से कचरा उठाकर भर रहे हैं। तो कभी भी पानी में कचरा नहीं डालना चाहिए क्योंकि इससे हमारा पानी जो है वो प्रदूषित हो जाता है, जिससे अलग-अलग प्रकार की बीमारियाँ होती हैं और इससे हमारी जो हेल्थ है वो इफ़ेक्ट होती है। नेक्स्ट है बच्चों इस पिक्चर में ये दोनों लड़का और लड़की है, यहाँ पर ये बच्चे हैं, ये कचरे से बोतल को अलग कर रहे हैं। तो हमें कभी भी कचरे में प्लास्टिक के जो सामान होते हैं उन्हें नहीं डालना चाहिए, उन्हें अलग कर लेना चाहिए। लास्ट पिक्चर में है बच्चों, यदि हम अपने पर्यावरण को साफ रखेंगे, स्वच्छ रखेंगे तो हम भी स्वस्थ रहेंगे और हमारा पर्यावरण जो है वो भी साफ रहेगा, कोई भी बीमारी नहीं होगी, सब स्वस्थ होंगे। नेक्स्ट is संस्कार शाला। A person who never made a mistake never tried anything new. एक व्यक्ति जिसने कभी भी गलती नहीं की उसने कभी भी कुछ नया नहीं किया। किसने कहा है? Albert Einstein. Food and drink में है make and eat vegetable sandwich. आज बच्चों आप वेजिटेबल सैंडविच खाएंगे। एक्टिविटी में है learning to identify spices by their scent. बच्चों मसालों को उनकी खुशबू के द्वारा पहचानेंगे आज। गेम है which of us jumped higher, हम में से किसने ऊंचा कूदा। Now daily routine, include the following habits in your daily routine. यहाँ पर कुछ हैबिट्स दी गई हैं, इन्हें आप अपने डेली रूटीन में इंक्लूड करेंगे। Begin your day by greeting your parents. अपने पेरेंट्स को ग्रीट करके यानी कि अभिवादन करके अपने दिन की शुरुआत करें। Brush your teeth twice a day, एक दिन में दो बार ब्रश करें। टेक अ बाथ डेली, रोजाना नहाएं।
Drink plenty of water and eat a balanced diet. पर्याप्त रूप में पानी पिएं और संतुलित भोजन लें। Avoid touching your face, अपने चेहरे को छूने से बचें। And wash your hands frequently, और लगातार अपने हाथों को धोएं। Complete your homework on time, अपना गृह कार्य समय पर पूरा करें। Students, if you like this video, please like and share, and if you are new on this channel, please subscribe the channel. Thank you.